मेरे प्यारे बच्चों, मैं आज आपको वैल्यू एजुकेशन का चैप्टर नंबर नाइन है अ वाइस काउंटिंग, ये चैप्टर आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। ये अकबर और बीरबल की स्टोरी है, यहाँ इंटरेस्टिंग स्टोरी है। किस तरह से अकबर जो है वो बहुत ही आश्चर्यजनक जो क्वेश्चंस जो होते हैं वो अपने दरबार में आ, मतलब उनके जो सैनिक जो थे और दरबारी जो थे उनसे पूछा करते थे और किस तरह से बीरबल जो हैं उनके इन प्रश्नों का उत्तर देते थे। Emperor Akbar was in the habit of putting a riddles and puzzle to his courtiers. ठीक है, अकबर जो थे उन्हें आदत थी एक पहेलियाँ पूछना अपने दरबार में, इस तरह से आश्चर्यजनक जो क्वेश्चंस थे वो पूछा करते थे। He often ask question which were strange and witty. He often, और कभी कभी वो ऐसे क्वेश्चन पूछते थे जो एकदम ही स्ट्रेंज हुआ करते थे, आश्चर्यचकित रह जाते थे जब ऐसे क्वेश्चनों को सुनकर। It took much wisdom to answer this questions. और ऐसे जो क्वेश्चंस जो होते थे उनका आंसर जो है वो बहुत ही देने में भी उनके दरबारियों को परेशानी होती थी। Much wisdom to answer this questions, और जिसके लिए बहुत ही नॉलेज की ज़रूरत पड़ती थी। Once he ask a very strange question. एक बार उन्होंने एक बहुत ही स्ट्रेंज क्वेश्चन पूछा था। The courtiers were a shock at his question. और जो उनके दरबारी जो थे वो एकदम शॉक रह गए थे ये क्वेश्चन को सुनकर। Akbar glanced at his courtiers and as he look one by one the head began to hang low in search of an answer. उन्होंने ऐसा क्वेश्चन पूछा, एक के बाद एक सभी से पूछते गए और सभी की गर्दनें झुक गई, क्यों वो किसी को भी उसका आंसर नहीं मालूम था। It was at this moment the Birbal entered the courtyard. और उसी समय बीरबल जो है वो दरबार में आते हैं। Birbal who knew the nature of the emperor quickly grasps the situation and ask, may I know the question so that I can try for an answer. जैसे ही वो आते तो उन्हें आदत मालूम थी और वो समझ जाते हैं और वो कहते हैं कि क्या मैं इस क्वेश्चन का आंसर दे सकता हूँ, मैं जानता हूँ। ओके, तो Akbar said how many crows are there in this city. ठीक है, अकबर जो है उनसे पूछते हैं कि इस शहर में कितने क्रोज हैं, कितने कौवे हैं। Without even a moment's thought a Birbal reply, there are fifty thousand five hundred and eighty nine crows my lord. ठीक है, उन्होंने क्या करा, बिना कुछ सोचे समझे तुरंत ही आंसर दे दिया कि कितने कौवे हैं उनके शहर में, fifty Thousand five hundred eighty nine crows इतने हैं। How can you be so sure ask Akbar. Akbar जो है वो उनको से तुम किस तरह से श्योर कर सकते हो कि इतने ही कौए हैं शहर में? तो Birbal said make your man count my lord. उन्होंने क्या कहा कि अपने आदमियों को भेजो गिनने के लिए, ठीक है। If you find a more crows तो it means some have come to visit their relatives here. अगर आप अगर ज़्यादा जो मैंने बताए हैं अगर उससे कुछ ज़्यादा अगर कौए हैं तो इसका मतलब है कि कुछ जो है वो अपने रिलेटिव्स के घर आए हैं। और if you find a less number of crows तो it means some have gone to visit their relatives elsewhere. और अगर जो मैंने बताए हैं उससे कम कौए हैं तो इसका मतलब यह है कि कौए जो हैं वो अपने रिश्तेदार के वहाँ घूमने गए हैं। Akbar was pleased very much with Birbal's wit. और अकबर जो है वो बीरबल के इस चतुर वाले जो उन्होंने उत्तर जो दिया है चतुराई से, बहुत ही होशियारी से जो दिया है, उसको सुनकर वो बहुत खुश होते हैं। And he rewarded a Birbal with one thousand gold coins. और उन्हें एज अ प्राइज इनाम जो क्या दिया जाता है, वन थाउजेंड गोल्ड कॉइन्स दिया जाता है। तो इस तरह से ये अकबर और बीरबल की स्टोरी है। ये आपका बुक वर्क है, इसे आपको बुक में करना है और क्वेश्चन आंसर्स कॉपी में करने हैं। और इस स्टोरी को समझने के लिए एक से दो बार ज़रूर देखिए। Thank you.